क्या आप HIV एड्स के डर और चिंता के साथ जी रहे हैं? तो इसका इलाज या उपाय करने के लिए ये वीडियो पहले से लेके आखिर तक ध्यान से देखें। इस चीज़ को आप ध्यान रखें। आप इस वीडियो में क्या जानेंगे? HIV एड्स का डर, क्या आप hiv के डर की बीमारी से पीड़ित हो या नहीं, उसके चिन्ह क्या होते हैं, इलाज कैसे किया जाता है और वो किस कारण से होता है। यदि आप hiv के डर के कारण आपका रोजिंदा जीवन, काम, पढ़ाई और संबंध पर असर होने लगा है क्या? क्या टेस्ट नेगेटिव होने के बावजूद आपको ऐसा लगता है कि आपको hiv हो गया है या हो ही जाएगा, ऐसा सोचते रहते हो? बार बार लेबोरेटरी टेस्ट कराते हो? चौबीसों घंटे आपके दिमाग के अंदर hiv का विचार आना, दिन का ज़्यादातर समय इंटरनेट पर, यूट्यूब पर और गूगल पर hiv की माहिती के लिए आप पढ़ना या तो कुछ वीडियो देखना। यदि आप लेबोरेटरी के लेबोरेटरी के लोगों से, डॉक्टर से और दोस्तों से hiv के बारे में पूछते रहते हो, अयोग्य और बिन जरूरी इलाज करते हो, hiv का रिपोर्ट नेगेटिव होने के बावजूद उसके बारे में, hiv के बारे में दवा या तो इलाज कराने के बारे में सोचते हो, तो आप hiv और एड्स से जुड़े डर, चिंता या फोबिया की बीमारी से गुजरते हो, ऐसा हो सकता है। डर उत्पन्न करने वाली घटनाएं क्या-क्या हो सकती है? पहला, शारीरिक संबंध, यौन, गुदा और मुख मैथुन। उसमें कॉन्डोम का इस्तेमाल किया भी हो सकता है, नहीं भी किया हो सकता है। खून, वीर्य या योनिस्राव जैसे प्रवाही का संपर्क में आना। इस ग्राफ में आप देख सकते हो कि किस किस किस्म के फ्लूइड के अंदर, एक एम एल फ्लूइड के अंदर hiv की मात्रा औसतन कितनी होती है, इसी औसतन है।
सुई या सिरिंज के संपर्क में आना। पहले डर को समझते हैं। डर का मतलब क्या है, डर क्या होता है? कुछ बुरी घटना होने की संभावना के विचार से आपकी भावनाएं में संतुलन बिगड़ जाता है, इमोशंस आपके बिगड़ जाते हैं और खराब महसूस होना, जिसको हम सिंपल सी भाषा में डर कह सकते हैं। चिंता क्या है? एक मानसिक स्थिति है जिसमें डर की मात्रा ज़्यादा होती है, बेचैनी महसूस होती है, लेकिन यदि इंसान की उसमें देखे तो इंसान फिर भी सोच सही पाता है और उसका वर्तन भी भी नॉर्मल होता है। मतलब उसको पता है कि हकीकत क्या है, दुनिया की हकीकत में क्या हो रहा है। अब देखिए फोबिया, ये चिंता का उग्र रूप है। उसमें अवास्तविक सोच हो जाती है, जैसे दुनिया में हकीकत है उससे विपरीत उसके दिमाग में ख्याल आने लगते हैं। ज़रूरत से ज़्यादा उसको डर लगने लगता है। परिस्थिति पे कंट्रोल करना मुश्किल या नामुमकिन होना। सामाजिक काम, पढ़ाई और पारिवारिक जीवन को प्रभावित करता है। तो इस स्थिति में आप अभी समझ सकते हो कि अभी आप कौन से लेवल पे हो, डर, चिंता या फोबिया। डर, क्या डर से हमारा जीवन अच्छा होता है? तो इसका जवाब है हाँ और इसका जवाब है ना। डर कितनी मात्रा में है उस पर डिपेंड करेगा कि हमको ये जीवन में काम लग रहा है कि हमारे जीवन को खराब कर रहा है। यहाँ पे जो हरे रंग में है वहाँ पे दिखाई दिए जा रहा है कि, कि डर की मात्रा बहुत कम है तो वो काम ठीक से इंसान नहीं करता, लापरवाही हो जाता है। जो पीले कलर का है वहाँ पे डर की मात्रा ना तो ज़्यादा है और ना तो कम है, तो इंसान का काम करने का तरीका बढ़ जाता है, प्रोडक्शन बढ़ जाता है, परफॉर्मेंस अच्छा हो जाता है, ठीक से सोचता है। और मान लो कि ज़रूरत से ज़्यादा डर हो जाए तो इंसान थक जाता है सोच सोच के और बेकाबू हो जाता है डर, तो इंसान चिंता या तो फोबिया नाम की बीमारी से पीड़ित हो जाता है और उसका जीवन में काफ़ी सारी तकलीफें आती है। डर के कारण, डर के किस किस प्रकार के होते हैं वो भी देख लेते हैं। कभी कभार कोई जोखिम ना होने पर भी एचआईवी हो जाने का डर रहता है किसी को। कुछ लोगों को टेस्ट कराने में डर लगता है, उस कुछ लोगों को ऐसा डर होता है कि पॉजिटिव रिपोर्ट आ जाएगा तो क्या होगा।
लोग क्या कहेंगे उसके बारे में, टेस्ट में क्या करते होंगे, और यदि कोई टेस्ट कराता है तो उसकी इंफॉर्मेशंस क्या वो लोगों को, गवर्नमेंट को, पारिवारिक संबंध, पारिवारिक लोगों को दे देते होंगे क्या? तो गोपनीयता को बरकरार रखते होंगे कि नहीं रखते होंगे? तो लोग इन प्रकार इन प्रकार के डरों से गुजरते हैं। अभी मान लो किसी इंसान के अंदर डर है तो उसके लक्षण उसके जीवन में क्या-क्या दिख सकता है। यदि अपने रेगुलर पार्टनर यानी कि पति, पत्नी या बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड को छोड़ के किसी और के साथ सेक्स करने से आपके रेगुलर पार्टनर के साथ आपका सामाजिक और सेक्सुअल जीवन पर असर होता है, क्योंकि यदि आपको डर लगने लगता है कि मेरे से यदि मेरे पार्टनर को कहीं hiv ना हो जाए, इसीलिए आप कुछ हद तक दूरियां बना लेते हो, अपने पार्टनर के साथ आप सेक्स करना छोड़ देते हो, या तो हमेशा कॉन्डोम का इस्तेमाल करते हो, या तो आप अपना स्ट्रेस के कारण अपने पर्सनल रिलेशनशिप पर ध्यान नहीं दे पाते हो। भूख कम हो जाना, नींद कम हो जाना, फिजिकली एक्टिविटी कम कर देना, डर और चिंता के कारण भी hiv के जैसे लक्षण आ सकते हैं। और लोग, आप लोग, कुछ लोग ऐसा भी सोचने लगते हैं कि hiv के लक्षण है, लेकिन नहीं, ये hiv के लक्षण नहीं, लेकिन hiv के कारण जो डर और चिंता है उसके कारण hiv के जैसे लक्षण आ सकते हैं। कमजोरी लगना, वजन कम हो जाना, हताशा महसूस करना और कुछ गंभीर किस्सों में आत्महत्या के विचार भी आ सकते हैं या तो प्रयास लोग करते हैं, तो वो डिप्रेशन तक भी जा सकते हैं। तो डिप्रेशन में इंसान के लक्षण क्या होंगे? वो लोगों से दूरियां बना लेते हैं, उसको मौत के ख्याल आने लगते हैं, खाना नहीं खाते हैं या तो बहुत सारा खाते हैं, उदास रहते हैं, कमजोरी महसूस करते हैं, ठीक से नींद नहीं आती, अपने आप को अपराधी मानते हैं और गिल्टी फीलिंग करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा गुस्सा आ जाना, नशा करने लगना, दारू पीना, सिगरेट, तंबाकू और अपने काम पे ध्यान नहीं देना, इस किस्म के लक्षण आ सकते हैं। यदि आपने, अभी हम देखते हैं आगे कि डर को कैसे कम किया जाए। यदि आपने कभी टेस्ट नहीं किया है और आप वैसे ही डर रहे हो कि आपको hiv हो गया है या तो हो ही जाएगा, तो आप पहले चिंता करना छोड़िए और एक सही समय पे, समय के अनुरूप विंडो पीरियड ख़त्म होने के बाद आपका जितना भी दिन का एक्सपोजर हुआ है उसका विंडो पीरियड ख़त्म होने के बाद कोई एक सही टेस्ट करा लीजिए। और एक सही टेस्ट सही समय पर की गई तो उसके बाद उसमें नेगेटिव आ गया तो उसके बाद आपको और कोई रिपोर्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप इसके बारे में असमंजस में हो तो H I V AIDS specialist doctor से कंसल्ट कर सकते हो। यदि आप मुझे फ़ोन पर डॉक्टर से मुझे मुझसे कंसल्टिंग करना चाहते हो तो स्क्रीन पर नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर से आप कांटेक्ट करके मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन ले सकते हो, या तो किसी और डॉक्टर से H I V AIDS specialist से भी ले सकते हो। अपने दोस्त और परिवार के सदस्यों को अपनी परेशानी बताइए। आप इस मानसिक लड़ाई में अकेले मत लड़िए। आपको एक दोस्त या तो परिवार के सदस्यों की परेशानी में मदद करेंगे ये दोस्त। आप ऐसा मत सोचिए कि आपका दोस्त क्या सोचेगा या तो परिवार क्या सोचेगा। यदि आप किसी से मदद नहीं लेंगे तो आप आपका नुकसान बढ़ाते ही जाएंगे और एक दिन एक दिन तो बताना पड़ेगा, लेकिन तब तक उसको ठीक करने में काफ़ी और ज़्यादा समय भी लग सकता है, पैसा भी लग सकता है और आपको जीवन में तकलीफ भी बढ़ गई हो सकती है। लेकिन याद रखिए, दोस्त और परिवार से आपकी तकलीफ शेयर करना है, लेकिन एचआईवी और एड्स के बारे में क्या करना है वो आपको वहाँ से उस उससे सलाह नहीं लेना है। उसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ तीन किस्म के लोगों से मदद लेना है। वो तीन किस्म के लोग हैं H I V AIDS specialist doctor या मनोवैज्ञानिक, जिसे हम साइकोलॉजिस्ट बोलते हैं, जो आपसे बातचीत करके आपके विचारों में कैसे ठीक किया जाए वो मदद कर सकते हैं। या परिस्थिति बहुत ही ज़्यादा गंभीर है तो फिर मनोचिकित्सक मतलब कि साइकियाट्रिस्ट आपको कुछ दिनों के लिए दवाई देंगे और तुम उस दवाई के साथ आप धीरे धीरे ठीक होने लगोगे। और सुनिए, यदि आपको लगने लगता है अभी तक कि आप डर, चिंता या फोबिया की बीमारी से पीड़ित हो गए हो तो चिंता मत करिए, आप पूरी तरह ठीक हो सकते हो। आप इन तीन किस्म के स्पेशलिस्ट लोगों से बात करके जैसे जैसे आपकी ज़रूरत हो इस हिसाब से। डर को और कैसे कम करें, जानिए कि जो लोग एचआईवी पॉजिटिव है वो लोग भी स्वस्थ और पूरा जीवन जी सकते हैं। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि एचआईवी हो गया तो इंसान मर जाता है, तो आज के समय में ऐसा नहीं होता। आज के समय में हर रोज़ की सिर्फ एक गोली खाने से यदि सही समय पे चालू कर देते तो वो इंसान अपना पूरा जीवन जी सकता है, स्वस्थ रूप से जी सकता है, बिना तकलीफ के जी सकता है, उसकी मौत भी एचआईवी से नहीं होती।
ठीक है। और दूसरी बात, कुछ और जो सेक्सुअली एक्टिव लोग हैं वो सुरक्षा के साथ बिना डरे अपना जीवन जी से जी रहे हैं। तो आप सेक्सुअली एक्टिव हो तो आपको बहुत ही में से हद से ज़्यादा डरना नहीं है। सुरक्षा के लिए जो चीज़ है ज़रूरी उसको जानना है, इस्तेमाल करना है और उसके बाद आगे डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप प्रेप जो मीन्स के संबंध से पहले लेने वाले hiv की दवाएं कि जिससे hiv रोका जा सकता है, पेप यानी कि संपर्क में आने के बाद बहत्तर घंटे के अंदर दवाई चालू करने से hiv को रोका जा सकता है और कॉन्डोम के इस्तेमाल से hiv रोका जा सकता है। और दूसरी एक चीज़ है कि मान लो जिस hiv पॉजिटिव इंसान के यदि वायरल लोड अनडिटेक्टेबल है तो उसका मतलब है वो अनट्रांसमिटेबल हुआ। तो इसका मतलब क्या हुआ, यदि जिसका वायरस का रिपोर्ट, वायरल लोड का रिपोर्ट वायरस नहीं दिख पाते उतना कम है, वो ज़ीरो नहीं होते लेकिन वो मशीन उसको पकड़ नहीं पाते, उतने कम हो जाते हैं। यदि उतने कम है तो उस इंसान से दूसरे इंसान में सेक्सुअली या hiv ट्रांसमिट नहीं होता। अब देखते हैं इसके इलाज पर। आपको समझ लीजिए कि अब आपको ये बीमारी आपको hiv की बीमारी नहीं है, hiv के साथ जुड़े हुए डर की बीमारी है। तो अभी आपको आपका फोकस hiv पे नहीं रखना है, लेकिन मानसिक स्वास्थ्य कैसे वापस लाया जाए उस पर फोकस करना है। आपकी बुद्धि पे आपके इमोशंस मतलब भावनाओं ने हमसे हावी हो गया है, बुद्धि पर आपकी भावनाओं हावी हो गया है, तो उसके कारण अभी आप डर के साथ जी रहे हो। तो इस मानसिक मानसिक अवस्था को कैसे ठीक किया जाए, ये अपनी मानसिक भावना है उस पर कैसे कंट्रोल किया जाए, उस पर मैं आपको समझाऊंगा। तो अभी आपका फोकस hiv नहीं होना चाहिए, अभी आपका फोकस आपका दिमाग में से मेंटल हेल्थ होना चाहिए। यदि आप मानसिक परिस्थिति पे वापस संतुलन बना लोगे अपने आप या कुछ डॉक्टर्स की मदद से या साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट की मदद से, तो वापस आप पहले जैसे थे वैसा जीवन जी सकते हो, बिना तकलीफ जी सकते हो। तो आप उसके लिए मानसिक संतुलन वापस बनाने के लिए ध्यान करिए, योगा करिए, प्राणायाम करिए, श्वासोश्वास की एक्सरसाइज, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करिए, जिससे आपके फेफड़ों में अधिक मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचेगा, तो आपके दिमाग में भी अधिक मात्रा में इसमें से जो हार्मोन का इम्बैलेंस हुआ है उसको वो धीरे-धीरे ठीक करने में मदद करेगा।
और आपको जानकर ताज्जुब होगा कि मेरे पास मीन्स के हर रोज़ के काफ़ी लोग मीन्स के इस डर के कारण या तो एक्सपोजर से hiv है कि नहीं वो जानने के कारण फ़ोन कॉल्स करते हैं, मेरे क्लिनिक में आते हैं। लेकिन मेरे पिछले दस से आठ से दस साल के एक्सपीरियंस में मैं आपको बताऊंगा कि निन्यानवे परसेंट से भी ज़्यादा लोगों का hiv का टेस्ट का रिपोर्ट नेगेटिव आता है। मैं फिर से दोहराता हूँ कि इन जो hiv से डर से जीते हैं या तो HIV Exposure हो गया है और hiv है कि नहीं, उसका जब हम रिपोर्ट करते हैं तो निन्यानवे परसेंट से भी ज़्यादा लोगों का hiv का टेस्ट का रिजल्ट नेगेटिव आता है, मतलब उसको hiv नहीं आता। तो इस यहाँ से भी आप समझ सकते हो कि ये एच एक डर डर की तकलीफ़ है, ना कि hiv की तकलीफ़ है। आप स्नायु की कसरत मतलब में से मसल एक्सरसाइज कर सकते हो। पॉजिटिव जीवन शैली अपनाइए, जिसमें आप नशा कोई करते हो तो उसको छोड़ दीजिए, सही समय पे सो जाइए, रात को में से सोने से एक घंटे पहले मोबाइल का इस्तेमाल ना करिए, विजुअलाइजेशंस करिए, मतलब आप अच्छी चीज़ों को, पॉजिटिव चीज़ों को अपने आंख बंद करके या तो खुली आंख से भी विजुअलाइजेशंस कर सकते हो। पॉजिटिव चीज़ पर फोकस करिए। डिसेंसिटाइजेशन तकनीक मतलब आपको जो डर है उस डर से थोड़ा वाकिफ कराते हैं और आपको बताया जाता है कि देखिए सामने जिस चीज़ से आप डर रहे हो वो चीज़ यह है और इसमें तो डर की कोई आवश्यकता ही नहीं है, तो धीरे धीरे भी आपका डर कम हो सकता है। आप कैसे शांत हो उसके तरीके सीखिए। नकारात्मक विचार और भावनाओं को चुनौती दे सकते हैं। आप कह सकते हैं कि मेरा hiv का रिपोर्ट सही समय पे किया है, विंडो पीरियड के बाद किया हुआ है, ये रिपोर्ट नेगेटिव आया है, तो अभी ये विज्ञान कहता है कि मुझे hiv नहीं है, तब मुझे डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो होगा उसको मैं देखने के लिए तैयार हूँ, मैं hiv के सामने भी लड़ने के लिए तैयार हूँ, लेकिन एक बात तो निश्चित है कि मैं अब hiv से डरूंगा नहीं, उसके बारे में चिंता नहीं करूंगा और उसको सामने से मैं लड़ के एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए मैं तैयार हूँ। और किसी मनपसंद विषय के बारे में आप सोच भी सकते हैं या उसके बाद उस कार्य को भी कर सकते हैं। अब इसका इलाज एक कारण ढूंढना है, एक क्यों हुआ है, हम कारण के बारे में आगे बात करेंगे। काउंसलिंग, आप वन टू वन एक मित्र से शाम से शाम या तो ऑनलाइन या तो मीन्स या तो क्लिनिक में जाके डॉक्टर से या तो मीन्स काउंसलर से या तो साइकेट्रिस्ट से मिलना है।
उसमें आप कभी वन टू वन भी हो सकता है, मतलब आपके साथ में इलाज किया जाता है। कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि आपके साथ आपको फैमिली को मेंबर्स को साथ में रख के उसको समझाते हैं, तो घर पे जाके आपके फैमिली मेंबर्स भी आपको सपोर्ट कर सके। या तो ग्रुप थेरापी, मतलब जैसे आप जैसे डरने वाले लोग हैं दो पाँच चार चार पाँच, तो सबको साथ में बिठाते हैं और उसमें डॉक्टर्स आपको समझाते हैं, ठीक है, क्या काउंसलर आपको समझाते हैं कि हर किसी का अपना अपना प्रॉब्लम से आप एक दूसरे के प्रॉब्लम से भी सीखते हो और इसको बोलते हैं ग्रुप थेरापी। और मान लो कि आपको इसके H I V special doctor से बात करने के बावजूद, सब कुछ उसको समझाने के बाद भी आपका दिमाग ये हकीकत मानने के लिए तैयार नहीं है कि आपको एच I we नहीं है, आपको होने की कोई संभावना नहीं है, आपको और रिपोर्ट कराने की संभावना ज़रूरत नहीं है, और फिर भी आपका दिमाग नहीं मानता, तो फिर मीन्स के आपको साइकोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए। तो पहला स्टेप है आप H I V AIDS specialist doctor से संपर्क करें। वो ऑनलाइन भी कर सकते हैं इस नंबर के व्हाट्सअप पर, व्हाट्सअप से, व्हाट्सअप से यहाँ पे स्क्रीन पे दिए हुए नीचे व्हाट्सअप के नंबर से, ठीक है। या दूसरा, आप यदि वही बात फिर भी आपका दिमाग उसको मानने के लिए तैयार नहीं हो रहा है, तो समझ लीजिए इसमें आपका कोई दोष नहीं है। आप अपने आप को गुनहगार साबित मत, साबित करने की कोशिश मत करिए। ये आपके दिमाग जिस तरह से किसी भी इंसान को पैरों में दर्द हो सकता है, उसी भी किसी, किसी, किसी भी इंसान को डर की बीमारी आ सकती है। ये सिर्फ एच I we उसका कारण बना हुआ है। तो आपको यदि डॉक्टर से बात करने के बावजूद भी यदि ठीक नहीं हो पा रहा है, तो दूसरे स्टेप में आपको साइकोलॉजिस्ट से कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी लेना होता है। उस थेरापी में डॉक्टर मीन्स कि आपका का साइकोलॉजिस्ट मतलब मीन्स के मनोवैज्ञानिक के साथ आपको ये आधा घंटा एक घंटे का एक सेशंस होता है। वैसे आपको पाँच सेशन दस सेशंस लेना पड़ सकता है, ठीक है। तो वो आपको कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी मदद कर सकता है। अपने आप को मोबाइल्स पर एच I we के इंफॉर्मेशन ढूंढने में अपना टाइम मत बिगाड़िए, अपने दिमाग को ख़राब मत करिए। आप और मनोरंजन की गतिविधियों पर ध्यान दें। वो कुछ अच्छी पॉजिटिव सीरियल्स भी हो सकती है, अच्छे पॉजिटिव मूवीज़ भी हो सकता है, कुछ आप स्पोर्ट्स में भी पार्ट ले सकते हो, या कोई और रचनात्मक क्रिया है जैसे ड्राइंग करना है, कुकिंग करना है, वैसा भी कुछ कर सकते हो, ठीक है। अब तो आप क्या कर सकते हो, ट्रैवलिंग भी कर सकते हो, कम से कम आठ घंटे की नींद लीजिए, फ्रूट्स खाइए, ज़रूर ज़रूरत पड़ने पर और परिस्थिति बेकाबू होने के जैसा जैसा लग रहा हो तो साइकियाट्रिस्ट से आप एंटी डिप्रेसेंट या तो और जो ज़रूरी मेडिसिन से वो ले सकते हो, लेकिन अपने आप नहीं लेना है। हमेशा साइकियाट्रिस्ट मनोवैज्ञानिक डॉक्टर से उससे ही लेना है।
सही समय पर आप उनसे बात से भी, बात से नहाने से भी एक या बार दो बार उनसे वार्म वाटर से नहाने से भी अपना दिमाग में अच्छा उनसे फीलिंग्स आती है। अपना जो भी काम करना है उस शेड्यूल को मेंटेन रखिए। उसको में से ऐसा नहीं कि सोने का टाइम, खाने का टाइम, काम करने का टाइम, पढ़ने का टाइम, कोई भी टाइम आप शेड्यूल मेंटेन ही नहीं कर रहे हो। अपने दिनचर्या को सही समय पे हर चीज़ अपने सही समय पे करते रहिए। कुछ विटामिन की गोली भी इसमें आपको काम कर सकती है। इसके लिए आप यदि इसके HIV के स्पेशलिस्ट डॉक्टर, साइकेट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट की भी मदद लीजिए। योगा करिए, पॉजिटिव वातावरण बनाइए, नेगेटिव न्यूज़ मत देखिए, एच मोबाइल पे नेगेटिव, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे कुछ भी मत पढ़िए। नेगेटिव बातों में आप इन्वॉल्व मत हो जिए, मत करिए हो जिए अपने आप को। क्रिएटिविटीज़ मतलब मीन्स कि आप ड्राइंग कर सकते हो, पेंटिंग बना सकते हो, कुकिंग कर सकते हो, जो भी मीन्स कि आप आपके अंदर कुछ भी जो भी खूबियाँ है उसको आप, आप बाहर निकालिए, चलने के लिए जा सकते हो। और इसके अलावा और भी कुछ तरीके हो सकते हैं जो हर किसी को स्टाइल, लाइफ स्टाइल अलग अलग होती है, तो हर किसी का इलाज होता है वो अलग अलग ढंग से करने का ज़रूरत पड़ सकता है। अब देखते हैं कि इसके डर के कारण क्या है, ऐसा डर क्यों बना आपके दिमाग में आया। कुछ किस्सों में एक कारण जेनेटिक से मतलब रंग सूत्र है, तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, उसमें आपका दोष कुछ नहीं है। तो जो HIV का आपका एक्सपोजर हुआ वो तो एक निमित्त मात्र है, वो ये डर आपको कहीं और कारण से भी आ सकता था जीवन में, ठीक है। ये तो HIV एक कारण बना हुआ है, लेकिन ये मूल तो इसे मेन तो आपको HIV का डर है वो उनसे किसी और जेनेटिक कारण से भी हो सकता है। या उसका दूसरा कारण ये हो सकता है कि आपने HIV और एड्स के बारे में कुछ बुरा अनुभव किया हो, या तो कुछ गलत इसके इंफॉर्मेशन हो आपके पास, या तो आपने ऐसी कुछ कहानियाँ सुनी हैं, या तो कुछ ऐसा देखा है कि HIV और एड्स के कारण किसी को बहुत सारी परेशानी हुई हो, या तो फिर आपने जो सेक्सुअल एक्टिविटीज़ किया है तो उसके कारण आपको बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा पछतावा हो रहा है और आप अपने आप को अपराधी अपराधी भाव से पीड़ित रहे हो। आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने गलत किया है, मैंने अपने वाइफ या तो बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड या पति या पत्नी के साथ गलत किया है, उसको धोखा दिया हुआ है, इसके मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, तो ऐसा आप अपराध भाव से पीड़ा पीड़ित हो तो भी आपको डर की मात्रा ज़्यादा हो सकती है। यदि आपने जीवन में कहीं ये पहली बार कोई शारीरिक संबंध बनाया है तो भी आपको ये भावनाएं से या डर लगना एक नॉर्मल सी बात हो सकती है। कभी कभार किस लोगों को ऐसा लगता है कि मैंने गलत काम किया है तो इस गलत काम के कारण इसके अब मुझे कुदरत में इसके HIV के रूप में या तो किसी और से गुप्त रोग के रूप में मुझे सजाए दे सकता है, तो उस डर से वो पीड़ा हमसे पीड़ित है।
काफ़ी बार ऐसा भी हो सकता है कि कोई हर बार कॉन्डोम का इस्तेमाल करता हो, लेकिन एक ही बार उसने कॉन्डोम का इस्तेमाल नहीं किया तो अब उसको लगता है कि उस, उसके कारण उसको बहुत बहुत ही ज़्यादा डर होने लगता है। कॉन्डोम फिसल गया हो या तो कॉन्डोम फट गया हो, ऐसा डर लगता है, लेकिन उसने ऐसा देखा नहीं है। उसे ना तो ऐसा कॉन्डोम फटा हुआ देखा है, ना तो उसने फिसला हुआ देखा है, फिर भी वो एक काल्पनिक दुनिया में जाके ऐसा सोचता है कि यदि वो कॉन्डोम फट गया होगा तो क्या हो सकता है, वो कॉन्डोम फिसल गया होगा तो क्या हो सकता है। और कुछ किस्सों में कॉन्डोम सच में फटा हुआ वो ऐसा फटा फट जाता है, ऐसा भी बनता है। और ऐसा भी हो सकता है कॉन्डोम फिसल जाना है, ठीक है। लेकिन इस कॉन्डोम के कारण जो भी तकलीफ हो रही है, कोई भी प्रॉब्लम, तो समझिए कि कॉन्डोम तभी फटता है, कभी फिसलता है कि वो टेक्निक कॉन्डोम का इस्तेमाल करने की जो सही टेक्निक है वो यदि आप नहीं जानते हो तो उसके कारण हो सकता है। तो मीन्स कि अगले कुछ दिनों के अंदर कॉन्डोम को सही तरह से कैसे इस्तेमाल करें कि जैसे कॉन्डोम ना तो फटे और ना तो फिसले, उसका भी वीडियो मैं बनाऊंगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए भी मीन्स कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, तो आपको वो भी वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसे जीवन में पहली बार सेक्स किया है तो डर बढ़ बड़ा बढ़ा हुआ ऐसा हो सकता है। यदि में से कुछ नया करना, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में कुछ नया करना एक्साइटमेंट के लिए, मान लो वो इंसान सिर्फ वजाइनल सेक्स ही कर रहा था, योनि मैथुन ही कर रहा था अब तक, लेकिन उसने एक्साइटमेंट के लिए उसने पहली बार कभी गुदा मैथुन कर लिया, या तो उसने पहली बार उसने मुख मैथुन कर लिया, तो कहने का मतलब है कि उसकी जो नॉर्मल प्रैक्टिस है उससे अलग जाके उसने कुछ मुझसे मैथुन किया है, तो उसको डर डर का कारण हो सकता है। या तो अपने रेगुलर पार्टनर को छोड़ के किसी और के साथ सेक्स करते हैं तो एक अपराध भाव भी होता है, तो उस डर को पैदा करता है। कभी आपने पैसे दे के या तो पैसे लेके सेक्स किया है तो आपको ऐसा लगता है कि मीन्स कि वो ये सेक्स वर्कर है तो उसके साथ को काफ़ी लोग सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते होंगे, या तो वो किसी के साथ काफ़ी लोगों के साथ सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते होंगे, तो उसको एच होने की संभावना ज़्यादा है, तो मुझे भी मीन्स उससे hiv होने का खतरा बढ़ जाएगा, ये भी एक कारण हो सकता है। कभी कभार किसी के साथ जबरन सेक्स होता है तो उसके कारण भी hiv होने का डर लगा बना लग, लग सकता है। तो देखिए, इस डर को निकालने के लिए एक ही चीज़ है, सिंपल सा एक लेबोरेटरी टेस्ट। लेबोरेटरी टेस्ट और कभी इस डर का एक दूसरा ये भी कारण है कि आप इसके एक्सपोजर हो उसे दूसरे दिन पाँचवें दिन नहीं टेस्ट कर सकते। उसके लिए आपको लेबोरेटरी के टेस्ट के आधार पर कुछ दिनों या तो कुछ हफ्तों या तो कुछ महीनों का इंतज़ार करना होता है। तो वो इंतज़ार जो करना है वो किसी के लिए इंतज़ार करना बहुत मुश्किल बनाया होता रहता है, तो उसके कारण डर दिमाग में बैठता है, ठीक है। तो मुख्य रूप से मैं मैं आपको इस टेस्ट के बारे में मेन तीन कैटेगरीज है, आ, तो उसके बारे में मैं आपको समझाता हूँ। तो और पहली चौथी भी कैटेगरी टेस्ट नहीं है लेकिन वो समय है, तो समय की चार कैटेगरी है। मान लो पहला समय है, जो पहले समय की जो कैटेगरी है, तो एक्सपोजर से शुरुआती कुछ दिनों के अंदर आप कोई भी रिपोर्ट नहीं करा सकते।
यदि वो वही शुरुआती रिपोर्ट समय का समय है उसके अंदर आप रिपोर्ट करा लेते हो, जो विंडो पीरियड है उससे पहले आप रिपोर्ट करा लेते हो, तो वो रिपोर्ट्स में आपको सही पता नहीं लगेगा, तो वो रिपोर्ट आपका कोई काम का नहीं है। इसीलिए आप उस टेस्ट का विंडो पीरियड से पहले टेस्ट मत कराइए, ठीक है। तो शुरुआती कुछ दिन है उसमें आप कोई भी रिपोर्ट नहीं करा सकते। सबसे ज़्यादा यदि आपको जल्दी से जल्दी टेस्ट करना है तो पीसीआर टेस्ट से टेस्ट करना है। पीसीआर टेस्ट का भी कुछ अलग-अलग टाइप्स होते हैं, ठीक है। उस टेस्ट का खर्चा आपको पच्चीस सौ रुपये से लेकर चार हज़ार रुपये तक का खर्चा हो सकता है, ठीक है। यदि आप वो आपकी वो सुविधा हर जगह पे उपलब्ध नहीं है, यदि मान लो कि वो सुविधा उपलब्ध नहीं है या तो वो खर्चा आप इतना नहीं कर सकते किसी कारण से, तो फिर आपको कुछ और महीने के महीनों तक कुछ महीनों तक इंतज़ार करना है और कुछ महीनों के बाद आपको एंटीबॉडी और एंटीजन टेस्ट कराना होता है, दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। उस टेस्ट को आपको कुछ महीनों के बाद कराना होता है और उसका खर्चा पाँच सौ रुपये से हज़ार रुपये तक का लग सकता है। और मान लीजिए कि आप उतना पैसा भी खर्च नहीं करा पा सक, कर, कर सकते, या तो आप जिस गांव या तो शहर में है वो छोटा है और वहाँ पे वो टेस्ट उपलब्ध नहीं है, तो फिर आपको इसके कुछ और महीने इंतज़ार करना है और उस महीने के इंतज़ार करने के बाद आप उस रिपोर्ट करा सकते हो। वो रिपोर्ट का खर्चा आपका ज़ीरो से पाँच सौ रुपये तक का हो सकता है। ज़ीरो का मतलब यहाँ पे वो होगा कि वो रिपोर्ट्स आप गवर्नमेंट अस्पताल में, गवर्नमेंट अस्पतालों में जो आईसीटीसी सेंटर चल रहा है वहाँ पे वो रिपोर्ट मुफ्त में होता है और वहाँ पे आपको वो रिपोर्ट कराने से भी आपको पता लग सकता है। तो कुछ लोग पूछते पूछते हैं कि कौन सा टेस्ट बेस्ट टेस्ट है। देखो, कोई भी टेस्ट बेस्ट या तो वर्स्ट, अच्छा या बुरा टेस्ट नहीं है। सभी टेस्ट आपको वही बताते हैं कि आपको hiv है कि नहीं। आपको सिर्फ किसी कैटेगरी का एक ही टेस्ट कराने की ज़रूरत है, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ उतना ध्यान रखना है कि आपको कितना समय हुआ है एक्सपोजर से और उस एक्सपोजर से समय के हिसाब से कौन से टेस्ट आपके लिए सही है। विंडो पीरियड के तीनों टेस्ट के विंडो पीरियड अलग-अलग है, तो आपको अपना विंडो पीरियड जो आपका एक्सपोजर का डेज है वो और विंडो पीरियड को मैच करना है, और यदि वो मैच हो जाता है, मीन्स डिसाइड हो जाता है, तो उसके बाद सिर्फ और सिर्फ एक ही टेस्ट से आपको पता लग जाएगा कि आपको hiv है कि नहीं। और हमने आगे भी बताया था कि 99 मतलब निन्यानवे निन्यानवे फीसदी लोगों से भी, निन्यानवे फीसदी लोगों में जो उससे भी ज़्यादा निन्यानवे फीसदी से भी ज़्यादा लोगों के अंदर मीन्स के hiv का रिपोर्ट जो है डर के कारण कराते हैं या तो एक्सपोजर के बाद कराते हैं, वो नेगेटिव आता है, नॉर्मल आता है, तो इतना डर की बड़ी ज़रूरत नहीं है। यदि आप जानना चाहते हो कि आपके केस में आपने मीन्स मान लो गुदा मैथुन किया, योनि मैथुन किया, या तो वजह से मुख मैथुन किया है और आ किसके कितने दिन हुए हैं और कितने समय के बाद अभी कितना इतना समय हुआ है तो अभी आपको कौन से टेस्ट की ज़रूरत है, तो उस टेस्ट के बारे में यदि आप कंसल्टेशन करना चाहते हो और इसी बा, बात को पूरी तरह से अच्छी तरह से one to one face to face, हमने देखा था कि इसका इलाज में को फेस टू फेस आपको इसके ऑनलाइन या तो क्लिनिक में जाके कंसल्टेशन करना है, बात करना है, तो ही आप इसकी इस चीज़ को अच्छी तरह से समझ पाओगे। तो उसके लिए यदि आप मुझसे मेरे से मैं H I V AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya से आप यदि वन टू वन ऑनलाइन या तो क्लिनिक पे जाके आप कंसल्टेशन करना चाहते हो तो स्क्रीन पर नीचे दिए गए व्हाट्सअप जो नंबर है triple seven eight zero four two eight five one पर संपर्क कर सकते हो। और अभी आप किस किस्म के डॉक्टर या प्रोफेशन से इलाज कराने की ज़रूरत पड़ सकती है, तो यहाँ पे तीन कैटेगरी तीन कैटेगरीज है। सबसे पहले कैटेगरी रहेगी आपकी एच I V AIDS के स्पेशलिस्ट लोग, कि वो आपको एच I we के बारे में ज्ञान देंगे, एच I we फैलने का खतरा है कि नहीं है, कैसे फैलता है, कैसे नहीं फैलता, कौन से किस्म की टेस्ट करानी चाहिए, ठीक है। और यदि वो समझ से डॉक्टर आपको सब कुछ समझाएंगे और यदि आप समझने के लिए आपका जो इमोशंस है, आपका मन है और जो मानने के लिए तैयार हो जाए डॉक्टर की बात से, तो आपका काम यहाँ से ही ख़त्म हो जाएगा। तो फिर आपको आगे और कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी, आपका प्रश्न है वो हल हो जाएगा, आपकी डर, चिंता और फोबिया यहाँ से निकल सकता है। मान लीजिए कि मैं आपके डॉक्टर से बात किया, मिल लिया, फिर भी आपका दिमाग है वो मानने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर मीन्स कि आपका जो सोचने का तरीका है उसमें वो प्रॉब्लम है, उसमें दिक्कत है। तो ये सोचने का तरीका क्या गलत है और उसको कैसे ठीक किया जाए, उसके लिए आपको साइकोलॉजिस्ट मतलब मनोवैज्ञानिक जो आपसे बात करेंगे, काउंसलिंग करेंगे, आपके सोचने की पैटर्न को डिसाइड करेंगे और उसको कॉग्निटिव बिहेवियर थेरापी से कैसे ठीक किया जाए, उससे आपको मदद, वो आपको काउंसलिंग से और C B T C B T cognitive behaviour therapy से आपकी सोच में बदलाव लाएंगे और आपका ये डर निकालने में आपको काम करेंगे। उसके लिए आपको मीन्स के आधा घंटे से एक घंटे तक का एक सेशंस होता है और वे वो सेशंस करीबन पाँच से दस सेशन का भी लग सकता है और कुछ किस्सों में वो ज़्यादा भी हो सकता है। और मान लो किसी इंसान ने वो भी करा लिया, फिर भी वो मुझसे काम नहीं किया उस इंसान के लिए और प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा है, तो फिर मुझसे साइकेट्रिस्ट मतलब मनोविज्ञान मनोचिकित्सक जो दिमाग में काम करने वाली दवा है वो आपको देते हैं और उस दवाई के साथ आपको इससे दिमाग को कुछ शांत करते हैं, आपको विचार को थोड़ा कंट्रोल करने के लिए इसके मददगार होते हैं। तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप आपका पहला स्टेप करना है, पहला स्टेप से सफलता नहीं मिलती तो दूसरा स्टेप करना है और वो सफलता नहीं मिलती तो तीसरा स्टेप करना है, ठीक है। लेकिन मैं इसे मेरे आपको आश्वासन देना चाहूँगा कि आप ठीक हो सकते हो। ये कुछ भी इस आप जो भी डर से या तो तकलीफ से जीवन में गुजर रहे हो वो चीज़ ठीक हो सकती है और ये सभी चीज़ें तभी होगी कि इस ठीक होने की आप जिम्मेदारी लो तब।
यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करिए, लाइक करिए, फॉलो करिए हमारे चैनल्स को। इस वीडियो के बारे में आपको जो भी कमेंट्स देना हो, आपको क्या पसंद आया, आपको क्या इसमें अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, और इसमें आपको आगे के क्या इस, इसके बारे में आप और क्या जानकारी लेने चाहोगे, तो आप ज़रूर हमारे कमेंट सेक्शन में जाके इस पर लिखिए। और बेल आइकन दबाना मत भूलिए, क्योंकि हमारा जो अगला वीडियोस होगा वो हमसे करीबन अब आज से हम हर हफ्ते एक वीडियो आने का प्लानिंग्स है, तो करीबन आप हर हफ्ते कुछ नया जानेंगे। और जो भी आप आ, आ, इस डर के साथ, hiv की तकलीफ़ के साथ गुजर रहे हो, तो उससे बाहर निकलेंगे। और मेरा वादा है कि जब तक आप इस तकलीफ़ से बाहर नहीं निकल निकल जाओगे तब तक मैं ये यहाँ पर हर हफ्ते कुछ ना कुछ आपसे अच्छी चीज़ें, अच्छा ज्ञान, अच्छा मार्गदर्शन देता रहूँगा। और हर हफ्ते शनि या तो शनिवार या तो रविवार को मैं इसके मैं एक वीडियो हर हफ्ते रखता हूँ, इसे यहाँ पे अपलोड करूँगा। तो सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, ठीक है। और यहाँ इस बात को भी समझ लीजिए कि समय के साथ विज्ञान भी बदल सकता है। और मेरा परिचय दे दूँ तो मैं मैं डॉक्टर ketan ranpariya, मैं hiv और एड्स का स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हूँ। मेरा क्लिनिक सूरत गुजरात में है। तो जो लोग सूरत से नज़दीक है वो लोग यहाँ पे आके मुझसे मुझे मिल सकते हैं। और जो मुझसे बहुत मुझसे सूरत से बहुत दूर है या तो ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो आगे की इस जो स्क्रीन पर जो व्हाट्सअप नंबर दिया था वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो हम ऑनलाइन भी कंसल्टेशन की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। Thank you very much. Stay healthy, stay safe.